राधे राधे दोस्तों दोस्तों अधिक मास में आने वाली पूर्णिमा तिथि भगवान विष्णु की अति प्रिय तिथि होती है। इस तिथि में भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए जो भी व्रत पूजा उपाय किए जाते हैं, वह बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करने वाले होते हैं। अब हम आपको जो उपाय बताएँगे, यह उपाय आपको पूर्णिमा की रात को करना है।
शास्त्रों के अनुसार पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी चंद्रदेव की पूजा करने से धन, वैभव, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिसे पूर्णिमा की रात को करने से जीवन की तमाम परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। उपाय करने से पहले आप पूर्णिमा के दिन इन कुछ खास बातों का विशेष ध्यान रखें। पूर्णिमा के दिन घर में साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि माता लक्ष्मी को साफ सफाई बेहद प्रिय होती है। पूर्णिमा के दिन किसी से वाद विवाद, लड़ाई झगड़े ना करें। पूर्णिमा के दिन मांस मदिरा का सेवन ना करें, सात्विक भोजन करें, प्याज लहसुन अंडा ना बनाएं। पूर्णिमा की रात को साफ कपड़े पहन लें। फिर पांच दीपक ले लें। दीपक मिट्टी या आटे के कैसे भी ले सकते हैं। दीपकों में रुई की बाती लगा लें। फिर दीपकों में शुद्ध देसी घी भर लें। अगर शुद्ध देसी घी ना हो तो मीठा तेल भर लें। मीठा तेल तिल के तेल को कहते हैं। तिल का तेल भी आप भर सकते हैं। फिर इन दीपकों को एक थाल में रख लें और अपने मंदिर में माता लक्ष्मी के आगे रख दें और आसन बिछाकर बैठ जाएं। सारे दीपक जला लें और माता लक्ष्मी को हल्दी कुमकुम से टीका करें। फिर पांचों दीपकों में थोड़ी थोड़ी कुमकुम डाल दें। उसके बाद माता लक्ष्मी की पांचों दीपकों से आरती उतारें। उसके बाद 21 बार जय maalaxmi जय maalaxmi का जाप करें। उसके बाद एक दीपक को मंदिर में ही रहने दें और चारों दीपक थाल में उठा लें। फिर एक दीपक अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा में साफ स्थान पर रख दें। फिर एक दीपक आप अपने रसोई घर में रखें। याद रखें कि साफ स्थान पर ही दीपक रखें। फिर एक दीपक ले जाकर तुलसा जी के आगे रखें और हाथ जोड़कर तुलसा जी मैया से प्रार्थना करें। आपकी सारी समस्याओं को दूर करने की तुलसा जी मैया से प्रार्थना करें। फिर एक दीपक ले जाकर अपने घर के मुख्य द्वार पर रख दें। सभी दीपक रखते वक्त मन में जय maalaxmi जय maalaxmi का जाप करते रहें।
मंदिर में पूर्णिमा की रात को दीपक भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के लिए जलाया जाता है। इससे भगवान जी की कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होता है और जीवन की सभी परेशानियों का अंत होता है। घर के उत्तर पूर्व दिशा में माता लक्ष्मी का वास माना जाता है, इसलिए उत्तर पूर्व दिशा में पूर्णिमा की रात को दीपक जलाने से घर में धन धान्य बना रहता है और माता लक्ष्मी की कृपा होती है। माता लक्ष्मी का घर में वास होता है। रसोई घर में माता अन्नपूर्णा का वास माना जाता है और रसोई घर को घर में मंदिर के बाद सबसे पवित्र स्थान माना जाता है। रसोई में दीपक जलाने से घर अन्न और धन से भरा रहता है। तुलसा जी के सामने दीपक इसलिए जलाया जाता है क्योंकि तुलसा जी की पूजा के बिना पूर्णिमा पर भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की पूजा अधूरी मानी जाती है। और तुलसा जी में सभी देवी देवताओं का भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी का साक्षात वास होता है। घर के मुख्य द्वार पर दीपक पूर्णिमा की रात को इसलिए जलाया जाता है जिससे घर में कोई भी नकारात्मक शक्ति घर में प्रवेश ना कर पाए और माता लक्ष्मी जी को आमंत्रित करने के लिए भी पूर्णिमा की रात को घर के मुख्य द्वार पर दीपक जलाया जाता है। इन पांच जगहों पर पूर्णिमा की रात को दीपक जलाने से भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होता है। जीवन की सभी परेशानियों का अंत हो जाता है।
Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe Radhe.